क्या भाजपा की Haryana विधानसभा चुनाव में हार पक्की हो गई है? 2024 लोकसभा चुनाव के बाद अब विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि दोस्तों आगामी विधानसभा चुनाव का एक सर्वे आया है जो भाजपा की झोली में हार का तोहफा डाल रहे हैं। ऐसा क्या हुआ है इस सर्वे में जो भाजपा के कमल पे हार का मुहर लग चुकी है? जानेंगे इस वीडियो में। पता करेंगे कि 2024 Haryana विधानसभा चुनाव में BJP कहां खड़ी। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं शारदा सिंह आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Kantap. दरअसल 90 सीटों पर Haryana विधानसभा में चुनाव होना है जिसमें BJP है, वहीं दूसरे नंबर पर कांग्रेस, फिर आम आदमी पार्टी, उसके बाद जेजेपी यानी कि दुष्यंत चौटाला की पार्टी। इसके अलावा अन्य तमाम दल शामिल हैं, लेकिन मुख्य तौर पर BJP, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी और जेजेपी। आई हम आपको बताते हैं कि 2019 के Haryana विधानसभा चुनाव में किस पार्टी को कितनी सीटें मिली थी। बता दें कि 2019 में BJP 90 सीटों में से सिर्फ 40 सीटें ही जीत पाई थी, वहीं कांग्रेस 31 सीटें जबकि जेजेपी 10 सीटें जीत पाई थी। बहरहाल 2019 में BJP और जेजेपी का गठबंधन था, इसीलिए हालांकि पिछले विधानसभा में आम आदमी पार्टी ने खाता तक नहीं खोल पाया था, वहीं अन्य दलों के खाते में 9 सीटें गई थी। दोस्तों, क्या लगता है इस बार भारतीय जनता पार्टी 2019 की तरह जीत पाएगी या कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी का सूफरा साफ कर देगी? क्योंकि जो नतीजे सामने आ रहे हैं, जो रुझान निकल कर आ रहे हैं, जो सर्वे रिपोर्ट है, उससे ये कहना गलत नहीं होगा कि Haryana विधानसभा चुनाव में कांग्रेस BJP को तगड़ा झटका देने वाला है। लेकिन अब 2024 विधानसभा में कौन कहां खड़ा है ये भी जान लेते हैं। दरअसल Haryana विधानसभा चुनाव को लेकर लोक पोल ने एक सर्वे किया है। सर्वे से पता चलता है कि प्रदेश में BJP को बड़ा झटका लग सकता है। लोक पोल सर्वे के मुताबिक कांग्रेस हरियाणा में सबसे बड़ी पार्टी बन सकती है। उसे 58 से 65 सीटें हासिल होती दिख रही है, जबकि उसका वोट शेयर 46 से 48 प्रतिशत हो सकता है। वहीं BJP के संदर्भ में बात करें तो ताजा सर्वे बताता है कि उसको 20 से 29 सीटें हासिल हो सकती है और सिर्फ 35 से 37 प्रतिशत वोट शेयर ही से ही संतोष करना पड़ सकता है। विधानसभा चुनाव के पहले आए सर्वे के रिजल्ट ये भी संकेत देते हैं कि 3 से 5 सीटें अन्य के पास जा सकती है और उनका वोट शेयर 7 से 8 फीसदी रह सकता है। बता दें कि इस बार सर्वे के अनुसार हरियाणा में कांग्रेस और BJP में टक्कर है, आमने सामने की टक्कर रहेगी, जबकि जेजेपी और आईएनएलडी जैसे क्षेत्रीय दलों का असर ना के बराबर बताया गया है, ये सर्वे के अकॉर्डिंग।
वहीं ये संभावना भी जताई जा रही है कि यह चुनाव बाइपोलर हो रहेगा। सर्वे की माने तो कांग्रेस को जीत दिलाने में जाति अहम फैक्टर निभा सकती है। बताया जा रहा है कि जाट, सिख और जाटव बड़े स्तर पर कांग्रेस के समर्थन में दिख रही है। वहीं दूसरी ओर सर्वे के मुताबिक बीजेपी जीटी रोड बेल्ट पर वोट बैंक हासिल करना चाहती है। सर्वे ने यह भी बताया है कि शहरी वोटरों ने खुद को नजरअंदाज पाया है। उन्होंने देखा है कि बेरोजगारी के चलते ड्रग अब्यूज 2014 के बाद बहुत तेजी से बढ़ी है। एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर के भी असर देखने को मिलेंगे। हरियाणा में जब से विधानसभा चुनाव का ऐलान हुआ है, उसके बाद से ही टिकट लेने की होड़ लग चुकी है। लेकिन इस बीच में इस बात की भी चर्चा हो रही है कि मौजूदा विधायकों के भी टिकट कट सकते हैं। जैसे कि पिछले दिन जम्मू कश्मीर में भाजपा कार्यालय में किस तरह से बीजेपी विधायकों के टिकट कटने के बाद भाजपा दफ्तर में हंगामे हुए, बाकायदा आप लोगों ने देखा ही होगा। अब उसी तरह हरियाणा में भी करीब आधे मौजूदा विधायकों के टिकट भी काटे जा सकते हैं। दरअसल बीजेपी को लोकसभा चुनाव में लगे झटके के बाद भाजपा नेतृत्व विधानसभा चुनाव के लिए सामाजिक समीकरणों को साधने में जुटी हुई। पार्टी सत्ता विरोधी माहौल की काट के लिए करीब आधे मौजूदा विधायकों के टिकट भी काट सकती है। बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में जिन सांसदों को टिकट नहीं मिला था, उनके नाम पर पार्टी विचार कर रही है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक भाजपा अपनी अंदरूनी सर्वे पर मौजूदा आधे विधायक के टिकट काटने का मन बना लिया है। आज शाम होने वाली केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में राज्य की सभी सीटों के नामों पर मंथन होगा। पार्टी पहली सूची में लगभग 50 से 60 प्रत्याशियों के नाम जारी कर सकती है। वहीं दूसरे दलों से आए आधे दर्जन नेताओं को भी टिकट दिए जाने की बात है। बता दें कि हरियाणा में भाजपा के लिए इस बार का चुनाव काफी अहम है। बीते 10 सालों से राज्य में सत्ता में रहने के कारण उसे सत्ता विरोधी लहर का भी सामना करना पड़ रहा है। साथ ही सामाजिक समीकरणों को साधने का दबाव भी है। बीजेपी ने 10 साल पहले 2014 में पूर्ण बहुमत से राज्य में सरकार बनाई थी। उसी साल इसके पहले हुए लोकसभा चुनाव में भी उसने सभी 10 सीटों पर जीत दर्ज की थी। 2019 में भी पार्टी ने लोकसभा की सभी 10 सीटों पर जीत हासिल की, लेकिन विधानसभा में बहुमत हासिल नहीं कर सकी थी और 90 विधानसभा सीटों में से 40 सीटें ही मिली और उसमें jjp भी 10 सीटें हासिल कर ली थी क्योंकि उस समय वो गठबंधन में थी। बहरहाल जो सर्वे निकल कर आया है जिसमें ये दिखाया जा रहा है कि बीजेपी को कांग्रेस तगड़ा झटका दे सकती है, मतलब मात दे सकती है। इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं।